Type of Communication या फिर इसको आप फॉर्म ऑफ Communication कह सकते हैं या फिर क्लासिफिकेशन ऑफ Communication. तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि Communication कितने टाइप में डिवाइड किया जा सकता है। तो Communication को डिवाइड करने का जो तरीका है वो दो बेसिस पे Communication को डिवाइड किया जा सकता है। पहला है बेस्ड ऑन Communication चैनल, यानी कि किस मोड का यूज़ करके जो है Communication हो रहा है उसके बेसिस पे। वहीं पे दूसरा बेसिस है that is based on style और पर्पज और वर्क प्लेस, यानी कि आप कहाँ पे उस Communication का यूज़ कर रहे हैं, किससे Communication कर रहे हैं, उसके बेसिस पे आप जो है Communication को डिवाइड कर रहे हैं। ठीक है, एक मोड हो गया और एक कहाँ पे और किससे कर रहे हैं Communication, इसके बेसिस पे आप जो है Communication को डिवाइड कर सकते हैं। तो बेस्ड ऑन Communication चैनल की बात करें तो यहाँ पे दो तरीके से आप डिवाइड कर सकते हैं। पहला है verbal और दूसरा है नॉन verbal. verbal का मतलब होता है जहाँ पे वर्ड्स का इस्तेमाल होता है। जैसे कि इस वक्त मैं आपसे Communication कर रहा हूँ, मैं आपको इस topic Communication, type of Communication पढ़ा रहा हूँ, तो ये जो मैं बोल रहा हूँ ना, ये क्या है, ये verbal हो गया, यानी कि मैं वर्ड्स का इस्तेमाल कर रहा हूँ। सामने जो आप स्क्रीन पर देख रहे हो वो रिटर्न में है, वहाँ पर भी वर्डों का यूज़ किया गया है, verbal V E R B L E लिखा हुआ है, तो ये क्या है, ये रिटर्न, ये क्या है, यहाँ पे वर्ड्स का इस्तेमाल किया गया, तो ये क्या हो गया, Verbal Communication. वहीं पे नॉन verbal Communication का क्या मतलब हो गया कि जहाँ पे वर्ड्स का इस्तेमाल नहीं होता, जैसे वहाँ पे क्या होता है, हैंड्स का इस्तेमाल होता है, फेशियल एक्सप्रेशन का इस्तेमाल होता है, आई कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल होता है, Sign language का इस्तेमाल होता है, तो वो चीज़ क्या कहलाती है, वो नॉन verbal. नॉन verbal मतलब जहाँ पे वर्ड्स का इस्तेमाल नहीं होता है। अब verbal जो है इसको भी फर्दर दो टाइप में क्लासीफाई किया गया है, ओरल एंड रिटन। तो ओरल और रिटन में क्या डिफरेंस हो गया? ओरल यानी कि जो मैं बोल रहा हूँ ये ओरल है, वहीं पे जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ना वो क्या है, वो लिखा हुआ है, that is written. Words जो बोले बोल के कम्युनिकेट किए जाते हैं वो ओरल, और वर्ड्स जिनको लिख के कम्युनिकेट किया जाता है that is written. Clear. Non verbal में फिजिकल मूवमेंट होता है, आई कॉन्टैक्ट होता है, हैंड्स मूवमेंट होता है, फेशियल एक्सप्रेशन होता है, वो नॉन verbal हो जाता है। वहीं पे बात कर लें कि वर्क प्लेस या फिर किस किससे कम्युनिकेट कर रहे हो, कहाँ पे कम्युनिकेट कर रहे हैं, उसके बेसिस पे बात करें तो फॉर्मल और इनफॉर्मल होता है। यानी कि सपोज करें कि दो एम्प्लॉई हैं और दोनों एम्प्लॉई जो है वो ऑफिस रिलेटेड काम से रिलेटेड कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो वो चीज़ क्या कहलाएगी, फॉर्मल Communication कहलाएगी। एक एम्प्लॉई अपने सुपीरियर से जो है ऑफिस के रिगार्डिंग बात कर रहा है तो वो क्या होगा, फॉर्मल Communication होगा। वहीं पे एक एम्प्लॉई दूसरे एम्प्लॉई से अपने कलीग से बात कर रहा है, लेकिन वो अपने घर, अपने परिवार, अपने रिश्तेदारी या फिर जो है उसको कुछ पर्सनल प्रॉब्लम है उससे रिलेटेड बात कर रहा है, तो वो चीज़ क्या हो जाएगी, वो इनफॉर्मल Communication हो जाएगी। क्लियर। तो ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो है क्लासिफिकेशन होता है। अब बात कर लें एक एक करके, तो सबसे पहले हम देखें कि verbal Communication क्या होता है। तो जैसा कि हमने आपको बताया कि verbal Communication क्या होता है। Verbal Communication जहां पे आप वर्ड्स का यूज़ करते हो, Communication between people using oral और रिटन वर्ड्स, चाहे बोल के चाहे लिख के वर्ड्स का इस्तेमाल करके जब आप कम्युनिकेट करते हैं तो वही चीज़ क्या कहलाती है, verbal Communication कहलाती है। Message is transferred from the sender to the receiver through an oral और रिटन चैनल ऑफ Communication. तो ओरल या रिटन चैनल ऑफ Communication का यूज़ करके मैसेज को ट्रांसफर किया जाता है। जैसे कि आप सपोज करें कि आपसे आ, किसी ने बोला कि आ, आज शाम को मूवी देखने चलोगे, तो आप बोलोगे नो, आज मेरे को एग्जाम की तैयारी करनी है और मैं मूवी देखने नहीं जाऊंगा, तो नो आप बोलते हो, तो ये क्या हो गया, ये verbal Communication हो गया। क्लियर। यहाँ पे क्या किया आपने, वर्ड्स का इस्तेमाल करके वहाँ पे बोला। When someone ask you to do something you don't want to do और you said no, तो जब आपसे कोई काम करने के लिए बोला जाता है आप नहीं करना चाहते हो तो आप क्या कहते हो, नहीं।
नहीं, तो ये नहीं जो बोला आपने ना, यही चीज़ क्या है, ये verbal Communication है, ये verbal Communication है। और verbal में कौन सा है, Oral Communication। आपने नहीं बोला, लिख के दिया होता नहीं, तो वो क्या हो जाता है, वो Written Communication हो जाता है। क्लियर? तो दैट इज़ verbal Communication. तो verbal Communication दो टाइप का होता है, जैसा कि हमने पहले देखा, Oral Communication और Written Communication. तो Oral Communication जहाँ पे आप वर्बली जो है बोल के जो है अपने आप को कम्युनिकेट करते हो, most common and popular mode of communication, जहाँ पे आप बोलते हो spoken words, communication through spoken words, आप बोल के जो है अपना मैसेज दूसरे को पहुँचाते हो। टेलीफोन पे आप बात करते हो तो आपको जो भी सारी चीज़ें बतानी होती है आप टेलीफोन पे बता देते हो, वहाँ पे लिख के नहीं भेजते, वहाँ पे बोलते हो, तो वही चीज़ क्या होता है, वो Oral Communication होता है। It can involve a face to face interaction, आमने सामने खड़े होकर आप बात कर सकते हो, टेलीफोन पे कन्वर्सेशन कर सकते हो, communication through video conferencing, video call करके जो आप कम्युनिकेट करते हो, तो वहाँ पे भी क्या है, Oral Communication होता है। वहाँ पे क्या होता है, आप वर्ड्स को बोलते हो, जो वर्ड्स है उसको लिखते नहीं हो, बोलते हो, तो वो चीज़ हो जाएगी Oral Communication. It can be divided into formal and informal. Formal और इनफॉर्मल जैसे कि आपने देखा पहले भी, तो वहाँ पे क्या है, फॉर्मल भी हो सकता है, यानी कि जब एक एम्प्लॉय स्पोकन वर्ड्स का यूज़ करके अपने सीनियर को कोई चीज़ मैसेज पास ऑन कर रहा है, वो फॉर्मल Communication हो गया। वहीं पे अपना एक एम्प्लॉय जो है दूसरे एम्प्लॉय से अपनी पर्सनल प्रॉब्लम को डिस्कस कर रहा है, तो वो चीज़ क्या हो गया, इनफॉर्मल Communication हो गया। तो ओरल, फॉर्मल या फिर इनफॉर्मल दोनों होता है, लेकिन ओरल का मतलब यही होता है कि जहाँ पे आप वर्ड्स का, वर्ड्स को बोलते हो, वर्ड्स को बोल के जो है अपने मैसेज को कम्युनिकेट करते हो, तो वही चीज़ क्या कहलाती है, Oral Communication कहलाती है। वहीं पे दूसरा टाइप जो है वो verbal Communication का, that is Written Communication. Written Communication यानी कि आप लिख के भेजते हो, sending message through written words, आपने लिखा है और लिख के जो है वर्ड्स को यूज़ किया है और लिख के अपने मैसेज को कम्युनिकेट किया, तो that is Written Communication. Use of written mode of transfer the message. तो यहाँ पे क्या होता है, मैसेज को ट्रांसफर करने के लिए रिटन मोड को यूज़ किया जाता है और ये सबसे इफेक्टिव Communication माना जाता है। क्यों? क्योंकि ये यहाँ पे क्या होता है कि आप हो सकता है कि गलत वर्ड बोल रहे हो, लेकिन जब आप लिख के भेजते हो ना, तो लिख के भेजते हो तो वहाँ पे क्लियरली पता चलता है कि अच्छा आपने ये बोला। हो सकता है कि आप वर्बली बोल रहे हो, सामने वाले को क्लियर सुनाई नहीं दिया, या फिर आपने सही से प्रोनाउंसिएशन नहीं बोल पाए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि सामने वाले को गलत चीज़ें समझ में आ सकती हैं, लेकिन जब आप लिख के भेजते हो तो वहाँ पे लिख के भेजोगे तो वहाँ पे क्लियरली पता चलेगा कि आपने क्या लिखा है, उसका क्या मतलब है, वो सही से इंटरप्रेट उसको कर सकता है। तो इसको इफेक्टिव Communication कहा जाता है। एंड इसको जो है आप एज अ एविडेंस भी यूज़ कर सकते हो। आपसे किसी ने कहा था कि मैं आपके लिए काम कर दूंगा, तो उसने आपसे कहा था, उसका कोई आपके पास एविडेंस नहीं होगा, लेकिन अगर कोई लिख के देता है आपको कि हाँ ये मैं आपके लिए काम कर दूंगा, तो फिर वहाँ पे आपके लिए क्या होता है, एविडेंस होता है कि वो प्रूफ एज अ प्रूफ आप यूज़ कर सकते हो अगर लीगल सिनारियो आता है। जैसे कि आप कोई प्रोडक्ट परचेज करके लेके गए, आपने मोबाइल के लिए उसको पैसा दिया, आपको बिल का रिसिप्ट देता है, तो रिसिप्ट क्या हो गया, रिटर्न प्रूफ हो गया। रिसिप्ट ना दे तो आपके पास कोई प्रूफ ही नहीं कि आपने मोबाइल के लिए पेमेंट किया भी है या नहीं किया है। आप जो है रजिस्ट्री, ज़मीन की रजिस्ट्री करवाते हैं, तो वहाँ पे ज़मीन की रजिस्ट्री जो बायर और सेलर होता है वो दोनों खाली है नहीं कि मैंने आपको दस लाख दे दिया, आपने ज़मीन मेरे नाम कर दी, हो गया, नहीं, उसका रिटर्न प्रूफ होता है। आप कोर्ट में जाते हो, वहाँ पे जो है रजिस्ट्री पेपर्स पे जो है स्टैम्प पेपर पे पूरा डिटेल लिखते हो कि कितने चौहद्दी, कितना एरिया है, किसके नाम से लिया था, किससे आपने खरीदा, कितना पैसा उसके लिए दिया, सारी चीज़ें रिटर्न में होती हैं। तो वो क्या है, Written Communication लीगल प्रूफ होता है, एविडेंस के तौर पर उसको आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये हो गया verbal Communication. Verbal Communication यानी कि जहाँ पे वर्ड्स का यूज होता है, अगर आप बोल के वर्ड्स का वर्ड्स को बोल के जो है कम्युनिकेट करते हो तो Oral Communication, वर्ड्स को लिख के कम्युनिकेट करते हो तो वो नॉन Written Communication हो जाता है। अब बात कर लें Written Communication, तो Written Communication आप देखते होंगे लेटर्स का यूज़ कर रहे हैं, मैनुअल्स का यूज़ कर रहे हैं, रिपोर्ट्स का यूज़ करते हैं, ईमेल्स का यूज़ करते हैं, हैंडबुक्स होता है, बुक्स होते हैं, सर्कुलर्स होते हैं जो आपके कॉलेज में यूनिवर्सिटीज़ में निकलती हैं। तो ये सब क्या है, ये Written Communication के तरीके हैं। अब यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी आपको जो है आपको बताती है कि एग्जामिनेशन फॉर्म भरने की ये, ये डेट है, तो कैसे बताती है, क्या सभी को कॉल करके नहीं बताती है, बल्कि क्या करती है, सर्कुलर जारी कर देती है। उसके वेबसाइट पर सर्कुलर आ जाता है, नोटिस आ जाता है, उसको डाउनलोड करते हो, उसमें पढ़ लेते हो और समझ जाते हो कि हाँ एग्जामिनेशन फॉर्म आपको इस डेट से इस डेट के बीच में ही फिल करना है। तो that is Written Communication. Clear. अब बात कर लें नॉन verbal Communication की। तो नॉन verbal Communication क्या होता है, जहां पे आप वर्ड्स का यूज़ नहीं करते हो, नो एक्सचेंज ऑफ वर्ड, यानी कि जब आप कम्युनिकेशन करते हो तो वहाँ पे वर्ड्स का इस्तेमाल आप नहीं करते हो। Clear. Interaction with sign and symbol, यहाँ पे क्या होता है, आप साइन और सिंबल का यूज़ करके इंटरेक्ट करते हो, यहाँ पे वर्ड्स का यूज़ नहीं, साइन और सिंबल। आप सपोज करिए कि आपसे पूछा कि भाई मूवी देखने चलेंगे शाम को, तो आप क्या करते हो, नो नहीं बोलते हो, आप क्या करते हो, सर को ऊपर नीचे हिला देते हो, यानी कि हाँ चलोगे, या फिर आप क्या करोगे, दाएं बाएं हिला दोगे, दाएं बाएं हिला दोगे मतलब कि नहीं चलोगे। तो यहाँ पे आप वर्ड्स का इस्तेमाल नहीं करते हो, बल्कि साइन या सिंबल का यूज करते हो कम्युनिकेशन करने के लिए। Symbol, signs, gesture, body language, facial expression, eye contact, physical appearance, इन सब के बेसिस पे जो है यहाँ पे कम्युनिकेशन होता है नॉन verbal Communication में। तो यहाँ पे विजुअल और ऑडिटरी दोनों नेचर का हो सकता है। साइन और सिंबल जो है वो विजुअल भी हो सकता है, यानी कि देख के आपको जो कुछ कम्युनिकेट किया जा रहा है। जैसे कि आप रोड पे चलते हो तो बहुत सारे साइंस बने होते हैं कि यहाँ पे रुकना है, यहाँ पे हॉर्न नहीं बजाना है, ये रेड लाइट हो गया तो आप खड़े हो जाइए, येलो हो गया तो आप स्टार्ट कर सकते हैं, ग्रीन हो गया तो आप जा सकते हैं। तो ये क्या है, ये विजुअल हो गया। ऑडिटरी जहाँ पे आपको साउंड में सुनाया जाता है, जैसे कि आप स्कूल में हैं तो कॉलेज में होते हैं आप, तो वहाँ पे क्या होता है कि जब नेक्स्ट क्लास होती है तो बेल बजती है, तो बेल जब बजती है तो आपको पता चल जाता है कि ये कम्युनिकेशन हो गया कि हाँ ये क्लास ओवर हो गई है, अब जो है नेक्स्ट क्लास होगी, या फिर लंच का बेल हो गया, फिर छुट्टी का बेल हो गया, तो बेल जो है वो बेल बजना ही कम्युनिकेट कर रहा है कि आपको छुट्टी होगी कि लंच हो गया कि नहीं हुआ है। तो ये चीज़ क्या है, ये ऑडिटरी कम्युनिकेशन हो गया, ऑडिटरी नेचर का हो गया। तो ये नॉन verbal Communication, किसी ने आके बोला नहीं कि लंच हो गया छुट्टी हो गया, आप समझ गए बेल बजने पे कि हाँ अगली क्लास आ गई, लंच हो गया, फिर छुट्टी हो गई है। क्लियर। तो that is non verbal communication. तो आप जैसे कि रोड पे देखते होंगे, घूमते होंगे, no parking, no stopping, compulsory ahead only, या फिर कंपलसरी टर्न राइट, तो ये क्या है, ये नॉन verbal Communication है। तो साइन सिंबल्स का यूज़ करके जब आप कम्युनिकेट करते हैं तो वो चीज़ नॉन verbal Communication कहलाती है। अब जो है non verbal communication different different type के होते हैं। तो सबसे पहले उसमें आता है Kinesics. kinesis का मतलब क्या होता है, देखिए kinesis का मतलब कि फिजिकल मूवमेंट, आपकी बॉडी का जो फिजिकल मूवमेंट होता है उसकी स्टडी को हम क्या कहते हैं, kinesis कहते हैं। आप किस तरीके से चल रहे हैं, आपका हैंड कहाँ मूव कर रहा है, आपका फेशियल एक्सप्रेशन कैसा है, आपकी आई कॉन्टैक्ट कैसे हैं, इसके बेसिस पे जो है आप समझ सकते हो कि आपके सामने वाला आपसे क्या कम्युनिकेट करता है। ठीक है, तो using various movement of hands, facial expression, eye contact, तो इसी को हम क्या कहते हैं, kinesis कहते हैं। आप सपोज करिए कि आपसे जो भी हमने एग्जाम्पल दिया, आपसे पूछा कि शाम को मूवी देखने चलोगे, तो आपने क्या किया, सर को ऊपर नीचे या फिर दाएं बाएं करके आपने बता दिया कि हाँ या ना में जवाब दे दिया। तो यही चीज़ क्या कहता है, kinesis कहलाता है। बॉडी मूवमेंट, स्टडी ऑफ बॉडी मूवमेंट, आपने किस तरीके से अपने बॉडी मूवमेंट का यूज़ करके सामने वाले को कोई चीज़ कम्युनिकेट की है, फेशियल एक्सप्रेशन का यूज़ करके फिर आई कॉन्टैक्ट का यूज़ करके आपने सामने वाले को कम्युनिकेट किया, उसी को क्या कहते हैं, kinesis कहते हैं। वर्ड्स का इस्तेमाल नहीं किया है, बॉडी लैंग्वेज का इस्तेमाल किया है, ठीक है, तो वही चीज़ क्या कहलाएगा, kinesics. For example nodding of head communicates an acceptance और denial by the receiver. Nodding of head मतलब कि आपने जो हेड मूवमेंट किया उसके हिसाब से कि आपने हाँ किया तो ऊपर नीचे, ना किया तो दाएं बाएं करके आपने बता दिया, कम्युनिकेट किया, आपने बोला नहीं, तो दैट इज kinesis. तो kinesis में चार पांच चीज़ें जो है वो इन्वॉल्व होती हैं। जैसे kinesis में होता है फिजिकल अपीयरेंस, यानी कि आपके फिजिकल अपीयरेंस, आप कैसा दिख रहे हो, आपका कपड़ा, आपने कपड़ा कैसा पहना है, आपका हेयर स्टाइल कैसा है, आपने घड़ी क्या लगा रखी है, वॉच ओपन लगाया कि नहीं लगाया है, तो ये परफ्यूम किस टाइप का आपने छिड़का हुआ है अपने ऊपर, तो ये फिजिकल अपीयरेंस, इससे भी क्या होता है सामने को कम्युनिकेट होता है। आप सपोज करें कि एक वेल एजुकेटेड पर्सन है तो आप उसके ड्रेस से पहचान सकते हो हाँ ये वेल एजुकेटेड है या नहीं है। अगर ड्रेस सही नहीं पहना तो आप समझोगे कि ये ड्रेस वेल एजुकेटेड नहीं है। तो फिजिकल अपीयरेंस भी क्या है, कम्युनिकेशन करता है। डॉक्टर है तो आप डॉक्टर ने स्टेथोस्कोप लगा रखा है तो आप समझ जाओगे उसको देखते हाँ ये डॉक्टर है। यहाँ पे किसी ने बताया नहीं आपको कि वो डॉक्टर है, लेकिन उसकी ड्रेसिंग से आप समझ गए कि वो डॉक्टर है। तो ये क्या है, that is kinesics, non verbal communication. Posture, posture यानी कि आपके उठने बैठने बोलने का तरीका कैसा है, वो भी जो है आपका बता देता है कि आप किस टाइप का बिहेवियर के आप पर्सन हैं, आप किस टाइप के, किस नेचर के जो है पर्सन है। तो किस तरीके से आप खड़े हैं, किस तरीके से आप बात कर रहे हैं, किस तरीके से बोल रहे हैं, किस तरीके से बैठते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ क्या है, ये चीज़ कम्युनिकेट करती है कि आपका बिहेवियर, आपका नेचर, आपका कैरेक्टर कैसा है। क्लियर। वहीं पे kinesis में नेक्स्ट आता है दैट इज गेस्चर. गेस्चर यानी कि आपका हैंड्स का मूवमेंट, हेड या फेस का मूवमेंट, उसको हम कहते हैं गेस्चर। तो फिजिकल अपीयरेंस, आपका ड्रेसिंग सेंस, पोस्चर यानी कि किस तरीके से आप खड़े हैं, बैठे हैं, बोल रहे हैं, गेस्चर आपके हैंड्स का मूवमेंट, आपके हेड और फेस का मूवमेंट, क्लियर, वो चीज़ें। इसके अलावा जो है फेशियल एक्सप्रेशन आ जाता है और आपके आई कॉन्टैक्ट आ जाता है कि आई कॉन्टैक्ट आप सामने वाले से नज़र में नज़र मिला के आप जो है बात कर रहे हैं, यानी कि आपके अंदर कॉन्फिडेंस है। अगर नज़र से नज़र नहीं मिला रहे कहीं ना कहीं आप कॉन्फिडेंस आपके अंदर नहीं है, तो इससे जो है ये कम्युनिकेशन मिल जाता है। आपने किसी ने कुछ बोला नहीं लेकिन आपको देख के सामने वाला समझ जाता है, तो that is non verbal communication का टाइप kinesis. क्लियर। अब दूसरी तो दूसरा type of non verbal communication है that is sign language. Sign language क्या है, यहाँ पे भी वर्ड्स का इस्तेमाल नहीं करते हैं, आप क्या कहते हैं डिफरेंट डिफरेंट साइन का यूज़ करके जो है आप कम्युनिकेशन करते हैं। Sign language जैसे कि uses audio visual and audio visual signs and symbols to communicate. यहाँ पे हम क्या कहते हैं, ऑडियो का यूज़ करते हैं या फिर ऑडियो का जैसे भी आपको एग्जाम्पल दिया कि बेल बजने पर आपको कम्युनिकेशन हो जाता है कि हाँ लंच हो गया कि छुट्टी हो गई है। विजुअल यानी कि आपको कोई चित्र दिखा के जो है आपको कम्युनिकेट किया जाता है, जैसे कि रोड पर चलते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट साइन बोर्ड्स बने होते हैं कि आपको दाएं मुड़ना है, स्टॉप होना है, चलना है कि नहीं चलना है, हॉर्न बजाना है कि नहीं बजाना है। वहीं पे ऑडियो विजुअल यानी कि आपको इमेज के साथ साथ जो है विजुअल भी दिखा, साउंड्स भी इन्वॉल्व होंगे, तो वो चीज़ ऑडियो विजुअल हो गया। तो that is non Verbal communication that is sign language. Clear. A thumbs up is a positive sign, यानी कि जब आपको बताना है कि आपने सपोज किया कि सामने वाले पूछा कि भाई मूवी देखने चलोगे, तो आपने क्या किया, थम्स अप कर दिया, तो थम्स अप कर दिया यानी कि यस ओके, ये क्या हो गया, पॉजिटिव साइन दिखा रहा है, यानी कि हाँ आप जो है मूवी देखने चलोगे। तो communication through body language, gesture, facial expression, ये सब क्या है, ये सब Sign language के ही पार्ट होते हैं। तो जो अभी आपने kinesis में देखा वही चीज़ क्या है, Sign language में ही आ जाता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हेलो बोलना है तो आप हैंड को वेव कर दे हो, गुड बाय करना है, प्लीज़ करना है, thank you बोलना है, यस करना है या फिर नो करना है, तो इस तरीके से जो है आप Sign language का यूज़ करके आप कम्युनिकेट कर देते हो। तो ये क्या है, Non verbal communication है। अब आता है जो इंपॉर्टेंट टाइप है Non verbal communication का, that is proxemics. Proxemics में क्या होता है कि यहाँ पे देखा जाता है कि फिजिकल स्पेस इंडिविजुअल के बीच में कितना है, study of the physical space between individual. तो यहाँ पे क्या होता है कि जब दो लोग कम्युनिकेट कर रहे होते हैं, दो या दो से अधिक लोग, तो उनके बीच में एक स्पेस जो है वो मेंटेन होना जरूरी होता है और उस स्पेस के बेसिस पे आप ये जो है कम्युनिकेशन को समझ सकते हो। Deal with the necessary space और distance between two people should maintain between each other during a process of communication, यानी कि जब कम्युनिकेशन करते हैं तो उस बीच में आ, कितनी डिस्टेंस होनी चाहिए दो या दो से अधिक पर्सन के बीच में, उसी को हम क्या कहते हैं, proxemics कहते हैं। तो एडवर्ड टी हॉल थे जिन्होंने स्पेस को ना, जब कम्युनिकेशन करते हो, इंटरेक्शन होता है लोगों के बीच में, तो उसके बीच में जब स्पेस होता है वो चार टाइप में, चार जोन में डिवाइड किया हुआ है, ठीक है, और जिसके बेसिस पे आप रिलेशनशिप क्या है पीपल के बीच में उसको आप समझ सकते हो। जैसे कि पहला है that is intimate. Intimate क्या है, ये shortest distance between the people होता है और इसमें जो है नॉर्मली 45 सेंटीमीटर का गैप होता है, फिर 1.5 फीट का गैप होता है सेंडर और रिसीवर में। क्लियर। तो ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है। तो जैसे कि क्या होता है कि जैसे कोई क्लोज फैमिली मेंबर है, जैसे पेरेंट है, स्पाउस है, रिलेटिव्स हैं, तो ये क्या है, ये आपके नज़दीक, काफ़ी नज़दीक आके आपसे बातचीत करते हैं, तो आप इसके बेसिस पे समझ सकते हो कि रिलेशनशिप क्या हो सकता है। तो also shared with very close friend and lovers, जो आपके लवर्स हैं या फिर आपके जो क्लोज फ्रेंड होते हैं उनसे भी ये जो है स्पेस शेयर होता है। तो ये क्या कहता है, इंटीमेट। ये आप समझ जाओगे कि हाँ इन दोनों के बीच में रिलेशनशिप इंटीमेट है, या तो भाई बहन होंगे, या तो मम्मी पापा होंगे, या फिर लवर्स हो सकते हैं, फिर क्लोज फ्रेंड होगा। तो आप इस चीज़ को समझ सकते हो, किसी ने बताया नहीं लेकिन आप समझ सकते हो, गेस कर सकते हो, ठीक है। अब इंटीमेट में क्या हो जाता है कि जैसे किसी ने आपको हग कर दिया, पैट ऑन द बैक, आप पे पीठ पे शाबाशी देती, होल्डिंग हैंड, हाथ पकड़ के चल रहे हो, सिटिंग इन क्लोज प्रॉक्सिमिटी, नज़दीक बैठे हुए हो, तो वो चीज़ क्या कहलाता है, वो चीज़ इंटीमेट में आ जाता है। क्लियर। तो यहाँ पे क्या होता है, डिस्टेंस कम होता है, तो आप समझ सकते हो कि रिलेशनशिप कैसा है। वहीं proxemics का जो नेक्स्ट जोन है that is personal zone. Personal zone में क्या होता है कि जो डिस्टेंस होता है सेंडर और रिसीवर के बीच में that is 46 centimetre to 110, 120 centimetre के बीच में होता है, नियरली 4 फीट। तो 46 सेंटीमीटर से 120 सेंटीमीटर के बीच का स्पेस इनके बीच में शेयर किया जा सकता है। नॉर्मली ये गुड फ्रेंड होते हैं, कलीग्स होते हैं, क्लासमेट होते हैं, तो इनके बीच में आप देखेंगे कि ये स्पेस मेंटेन की जाती है। तो this space indicates that a certain level of familiarity between people. तो यहाँ पे क्या होता है कि अगर इतना स्पेस है तो आप समझ जाइए कि ये जो है दोनों आपस में फैमिलियर हैं, एक दूसरे को जानते हैं। वहीं जो तीसरा जोन है proxemics का, that is social.
सोशल में क्या होता है, ये मोस्टली फॉर्मल होता है या फिर ऑफिशियल होता है, यानी कि फॉर्मल जैसे कि आपसे रास्ते में कोई जा रहा है, आपसे डायरेक्शन पूछ लिया तो ये गैप उन दोनों के बीच में मेंटेन होगी। फॉर्मल आप अपने डायरेक्टर से मिलने जाते हैं, प्रिंसिपल से मिलने जाते हैं, तो उनके बीच में आपके बीच में ये स्पेस मेंटेन होती है, तो उसको हम कहते हैं सोशल जोन, ठीक है। तो ये क्या होता है, वन पॉइंट टू वन मीटर से, अ, थ्री पॉइंट सिक्स मीटर के बीच का जो है यहाँ पे गैप आपके बीच में, अ, दोनों के बीच में रहेगा, फोर फीट से ट्वेल्व फीट के बीच में, ठीक है। Interaction with people in official capacity, जैसे ऑफिस में आप बात कर रहे हो या फिर कोई नया स्कूल बना है या फिर ऑफिस ग्रुप बना है, स्ट्रेंजर हो गया, तो इन सबसे जब आप बात करते हो ना तो ये स्पेस जो है वो मेंटेन होता है, that is called social. Clear. Interacting with complete stranger to ask for direction और इन एन इंटरव्यू, तो आप इंटरव्यू देने जाते हो कहीं पे तो ये स्पेस मेंटेन होता है, आप किसी स्ट्रेंजर से बातचीत करो तो ये स्पेस जो है वहाँ पे मेंटेन होता है। तो जब दो लोगों के बीच में स्पेस मिले तो समझ जाइए कि क्या है, वो सोशल कैपेसिटी में, सोशल जोन में बात कर रहे हैं। वहीं पे proxemics का जो नेक्स्ट जोन है that is public zone. Public zone common सी चीज़ है, जैसे कि प्राइम मिनिस्टर आ गए, प्रेसिडेंट आ गए, वो बहुत बड़ी भीड़, अ, सभा में जो है लेक्चर दे रहे हैं, तो वो चीज़ हो गया पब्लिक। तो वहाँ पे क्या होता है, related to communication in a public sphere. Public sphere start with three point six one metre, यानी कि बारह फीट से सेवन पॉइंट फाइव मीटर, या फिर हो सकता है कि जितनी दूर तक हमें दिखाई दे सके उतनी दूर तक, ये जो है डिस्टेंस इनके बीच में होती है, जहाँ दिखाई सके या फिर सुनाई दे सके, तो ये जो है डिस्टेंस होती है। तो जैसे क्लासरूम लेक्चर्स हो गया, सेमिनार्स हो गए, ट्रेनिंग सेशंस हो गए, ये एग्जाम्पल है। ये क्या है, पब्लिक है, वहाँ पे वन टू वन नहीं होता, वहाँ पे बहुत लोग बैठे हैं, बहुत दूर बैठा हुआ इंसान भी वो देख रहा होता है, सुन रहा होता है, तो ये पब्लिक जोन में आ जाता है, ठीक है। प्राइम मिनिस्टर जो है भाषण दे रहे हैं, प्रेसिडेंट भाषण दे रहे हैं रिपब्लिक, रिपब्लिक डे पे, इंडिपेंडेंस डे पे, तो ये क्या है, ये पब्लिक जोन में आ जाता है। तो proxemics में क्या हो गया, इंटीमेट हो, जोन होता है जो कि, अ, फोर्टी फाइव सेंटीमीटर तक जो है स्पेस जो है उनके बीच में होता है। पर्सनल में छियालीस सेंटीमीटर से एक सौ बीस सेंटीमीटर का स्पेस होता है, और ये लोग गुड फ्रेंड होते हैं, कलीग होते हैं, क्लासमेट होते हैं। सोशल में जो है फैमिलियरिटी होती है, नॉर्मली ऑफिशियल लेवल पे स्ट्रेंजर होते हैं, अ, वन पॉइंट टू वन मीटर से थ्री पॉइंट सिक्स मीटर तक का स्पेस होता है। वहीं पे पब्लिक में थ्री पॉइंट सिक्स वन मीटर से जहां तक आपको दिखाई दे सके, जहां तक आपको सुनाई दे सके, वो स्पेस जो है इनके बीच में शेयर किया जाता है। क्लियर। नेक्स्ट जो है नॉन verbal communication का type, that is chronemics. Chronemics जो है ये थॉमस जे ब्रूनियो थे, उन्होंने जो है पहली बार इस टर्म का यूज़ किया था chronemics. तो chronemics में क्या होता है कि ये टाइम को स्टडी को रिलेट करता है, to explain the function of time in the communicative process, यानी कि टाइम के बेसिस पे कुछ ना कुछ Communication यहाँ पे होता है। अब सपोज कि कोई पर्सन है, उसका इंटरव्यू है और इंटरव्यू में लेट पहुंचता है, तो इससे क्या होता है, इससे पता चल जाता है कि कहीं ना कहीं वो टाइम को, टाइम मैनेजमेंट उसका जो है अच्छा नहीं है, ख़राब है, और वो नेगेटिव इंप्रेशन जो है सामने वाले के ऊपर जाता है। आपने कुछ नहीं कम्युनिकेट किया, आपने कुछ नहीं बोला, कोई फिजिकल साइन आपने यूज़ नहीं किया, लेकिन आपने टाइम जो है सही से इस्तेमाल नहीं किया, सही टाइम पे आप जो है नहीं पहुंचे, तो आपका नेगेटिव इंप्रेशन पहुंच जाता है, नेगेटिव Communication हो जाता है। तो दैट इज़ chronemics, ठीक है, जहाँ पे टाइम की स्टडी की जाती है। वहीं पे अगर आप, अ, टाइम से पहले आप पहुँच जाते हो तो वो क्या है, ये माना जाता है कि हाँ पंक्चुअल हो। क्लियर, तो दैट इज़ chronemics.
नेक्स्ट है type of non verbal communication, that is haptics. Haptics में क्या होता है कि ये लैंग्वेज ऑफ टच है, यानी कि आपके टच के बेसिस पे पता चलता है कि आप क्या कम्युनिकेट करना चाह रहे हो। बहुत दिनों बाद आप अपने घर पहुंचते हो तो आपकी मम्मी आपके पापा जो है आपको देखते हैं और देखते ही आपको गले लगा लेते हैं, तो वो क्या है, वो अपना हैप्पीनेस शो कर रहे हैं। वहीं पर आपको गले ना लगाएं, ऊपर आपको एक थप्पड़ लगा दें, तो इससे पता चलता है कि वो गुस्से में है। क्लियर? तो ये चीज़ क्या है, ये लैंग्वेज ऑफ टच है। तो touching hand, kissing, slapping, hugging, ये सब क्या है, ये इसी कैटेगरी में आते हैं। यानी कि आपके टच के बेसिस पे आप पता कर सकते हो कि सामने वाला क्या कम्युनिकेट कर रहा है, क्या उसका, उसके माइंड में क्या चल रहा है, वो हैप्पी है या फिर सैड है या फिर उसके दिमाग में कुछ और चल रहा है। तो ये उसके टच से आप जो है आइडेंटिफाई कर सकते हो। क्लियर? Silence, वहीं पे एक जो है नॉन verbal communication में आता है Silence. Silence क्या है, बहुत बार आप चुप रह के भी बहुत सारी बातें कह जाते हैं, तो दैट इज Silence. अब सपोज करें कि कोई पर्सन है, वो अक्यूज था किसी क्रिमिनल एक्टिविटी में, क्राइम के लिए अक्यूज था। अब जो उससे सामने वाले ने पूछा, पुलिस ने पूछा कि क्या आप कुछ कहना चाहेंगे, वो चुपचाप खड़ा है, चुपचाप बैठा है, देख रहा है, कुछ नहीं बोला, तो इसका मतलब कि क्या, कि वो अपने गुनाह को कबूल कर रहा है। ठीक है। A moment of silence is a sign of respect at a funeral. कोई फ्यूनरल है, किसी की डेथ हो गई, वहाँ पे आप जाके चुप रहते हो, तो ये भी क्या है, ये साइन है कि आप जो है रेस्पेक्ट शो कर रहे हो। क्लियर? तो Silence अलग जगह अलग मीनिंग शो करता है। तो ये दैट इज़, ये सब क्या है, नॉन verbal communication के टाइप्स हैं। तो proxemics हो गया, chronemics हो गया, haptics हो गया, kinesis हो गया, Silence हो गया, Sign language हो गया, ये सब क्या है, नॉन verbal communication के टाइप होते हैं। Wish you all the best, keep watching.